तो आज मैं तयार हुई हूँ मैं कहा जा रही हूँ आप सब को बताऊंगी तो मैं कैसी लग रही हूँ आप सब कमेंट में जरूर बताईएगा कमेंट में लिखेगा कि मैं कैसी लग रही हूँ तो आप सब को पता है कि बारिस का मौसम है और मायसम पूरा घीरा हुआ है तो बे का टाइम है फिर भी ऐसा लग रहा है कि बारिस होगा फिर भी मैं जाने के लिए रेडी हूई हूँ देखती हूँ पहुशती हूँ कि रही वहा तक तो मैं आप सब को बताती हूँ कि मैं किसे मिलने जारी हूँ मैं जारी हूँ सिवानी दिदी से मिलने वो बिग बोस से आ चुकी है तो मुझे पता लगा कि वो आ गई है इसलिए मैं जारी हूँ से मिलने तो आप लोग पूरा वीडियो जरूर देखेगा और मुझे भी सपोर्ट करिएगा मैं भी युटूब पे काम करती हूँ तो यहां जहां पहुंचूँगी वहां सबका सीन दिखाऊंगी मैं ऐसे जा रही हूँ रास्ते में क्या क्या पढ़ रहे हैं तारा सीन आप सुपको दिखाऊंगी और आप लोग देखिएगा पूरे वीडियो को कौन सा मार्केट पड़ेगा कौन सी घली पड़ेगी कौन सा मुहला पड़ेगा सारा चीज आप सब को दिखाऊंगी आप लोग पूरे वीडियो में जरूर बने रहेगा और पूरा वीडियो देखिएगा तभी आप लोग को देखने को मिलेगा कि हम कैसे महां पहुँचे और रास्ते में जाते हुए क्या-क्या मुसीबत का सामना करना पड़ा तो सब कुछ हम दिखाएंगे मेरे हजबन तयार हो रहे अंदर तो अभी मैं यहां पर सोची आप सब को बता दू जब सब वो तयार हो रहे हैं और वो तयार होके आजाते हैं तब हम दो मिखलेंगे तो आने दीजिये उनसे भी मिलाते हैं आप सब को और फिर निकलते हैं सीवानी दीदी के घर और कैसे फोचते हैं वो सब आपको दिखाएंगे दोस्तो मैं निकलने ही वाली थी लेकिन मोसम इसना खराब हो गया कि मेरे हर्टेंट नहीं मना कर दिया, मैं क्या करूँ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैं जा भी नहीं पाऊंगी, कितना मैं खुश थी, कि मैं आशिवानी दीदी से मिलूंगी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया, अब मैं कैसे जाओ, आप लोग कमेंट में बताओ मैं क्या करूँ, मैं कैसे जाओ, लीधी तक मैं कैसे पहुंचूण के घर, प्लीज आप लोग कमेंट में बताओ, मुझे, अच्छा नहीं लग रहा है, मैं ठ्रेटी हुई, तय। आयार हुई, कब सिभाढी हूई, इंतजार करनी हूँ, जब जाने की तैयारी आई तो बोल रहे हैं कि बारी जोरी मौजम गराब है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है प्लीज आप लोग बताईए मैं कैसे उन तक पहुचू हूँ अब मैं जारी दोस्ते सोने मैं किसी से बात नहीं करूंगी बुझे बहुत घुस्सा आ रहा है